हेलो एफ्रिबोडी वेलकम फ्रम माई चैनल आज एक नौया वीडियो आप लोगों को साथ सेर करते जाता हूँ देखिए यह एंसेडी का जो पार सप्लाई है जो इन्वर्डर है पार सप्लाई में इन्वर्डर कैसे टेस्ट करेगा यह जो हम मैं एक रेजिस्टर से यह नियों लैम से यह बाल्ब बनाया इसको हम चेक करेगा देखिए क्या इसका काम क्या है देखिए यह एक पार सप्लाई है एंसेडी का फिलिप्स और विडियो कोन का सेट में रहते हैं यहां पर तू सीसी एफिल है यह जो मैं तैयार किया यह सीसी पिल का काम करेगा मैं समझ जाएगा इंवर्टर सई है न गौलत है अम एक टेस्ट करेगा देखिए कैसे करता है आप लोग को देखिए पूरा देखिए वीडियो आपको बहुत मौज आएगा इसी कानेक्ट कर दिया इसको पार सप्लाई देजिए देखिए यह बोल्टेज में देखिए देखिए यह बार देखिए यह बोल्टेज रीट दे रहा है इसको यह बोल्ट है यह बोल्ट है पीएस ओन का है यह बैद हो आउट्पूट होरता है लेकिन 2 वोल्ट जो है वो नहीं आउट्पूट होता है एक पीस ओन होने का बादी यह अहां होगा यह लेडी का डाइबर में कि मार्किंग कोड अब देख पाएंगे अब भोलो कि अब यह पर देखिए यह पावर ऑन पी डवलो आर अन में ऑन एस डवलू पावर एनेबल एपावर ऑन सिगनल यह मार्किंग कोड एक ही खालने के कोई नहीं बाद नहीं है यह काम एक ही तो कम है इसको प्राइब चुलेकल में चलाईए देखिए मेरा जरा चुलन होता है यह दो मैं आप लोगों साथ शेयर करने जाता हूँ यह पर देखिए इधर इधर यह पर देखिए पीके ओन पीएस ओन फाइब वीएस भी प्लास फाइब ट्वेल फोल्ड ग्राउंड सब कुछ लिका हुआ है देखिए यह पर जो फाइब वीएस भी यह जो है इसको स्टैंडबाई वोल्टेज है यह पीएस ओन है यह पावर ओन पावर ओन पीन है पावर ओन ठीक है चलिए यह मैं कैसे टेस्ट करता हूँ देखिए पहले जो काम है एक 10 के और ओन के रिजिस्टर आपको कनेक्ट करना पड़ेगा पीएस ओन का है पहले देखिए पीएस ओन है यहाँ से जो है यह पीएस पीएस ओन और फाइब भीएस भी अलग अलग है एक दो तीन चार फाइब सीक्स सेवन एट नाइन टेन इलेवन ट्वेल थाटिन फॉर्टिन ठीक है चलिए इसको हम चेक करता है अब देखिए चलिए थोड़ा सा टाइम लागेगा दीदे से देखिए अब पूरा समझत जाओंगे यहां हम यहां कि के जो स्टैंडबाई के इपीन हैथ यहां से प्यएस ओन को एक टैन के रेजिस्टेंच कर दिया ठीक है कनेक्ट करने कबाद ही मैं यहां पर कनेक्ट कर दीजी है जो 12 बोल्ड का लाइन है सप्लाई आउट्टूट होता है यह पिएस ओन यह रेइस्टर कनेक्ट करने का बाद ही एक वोल्टेज आउट्टूट होगा देखिए नहीं तो यह वोल्टेज नहीं मिलेगा एक सिंप्ल पार सप्लाई यह पर प्यूप सी नहीं है देखिए मैं एसी करेक्ट करता हूं देखिए एसी करेक्ट करने का बाद यह जलता है 12-विंट का लाइट है बाल्ब है जलता है लेकिन मेरा पार सप्लाई ठीक है 100% 200 कंठाउं यह बाल्ब जलेगा तो पार सप्लाई ठीक है पहले जो टेस्ट है उसको देखिए इसको डिसकनेट कर दीजे पहले जो है देखिए यह जो देखिए यह पर इसमें क्या चेक करेगा यह पर देखिए एक टूपल को यह एक सीए फिल है देखिए यह पर करेक्ट करता है कर दिलिए, ठीकिए, यहाँ पर connect किया आउर यहाँ पर connect किया, देखे, देखे, तो पर supply कहाँ PS ON का सिंगनल हम मैं दे दिया लेकिन जो बैकलाइट जो ओन है अचे हैं आचे हिए आफा देखे यह बैकलाइट ओन का सिंगनल जो है यह कि फिल्स आन से एलों बैक करने पाड़ेया थिखे चलिए हम करते हैं देखिए यह रेइस्टर है यह पर हम कानेक्ट करेंगे देखिए देखिए यह पर दिया ठीक है चलिए यहाँ पर देखिए इसका पर धेंदा किये यह पर यह जो नियोल लैम है यह जलेगा ठीक है मैं पार दे रहूं देखिए देखिए लाइट जलता है इस यह जो लाइट है इस CCFL का काम करता है मैं यह एप्लाई मेथोड प्वेक करेगा आपको ए मेथोड एप्लाई करेगा करने का बाद यह बोर्ट अब टीबी का साथ कनेक्ट करेगा आप कंपर्म हो जाएगा आपका LED जो LCD इंवर्डर सर्कीट है और पार्सिबल आइपी बोर्ट अब करने का बाद बैग लाइट और होता है फिर का सेगंद बाद आप हो जाता है यह प्रब्लेम कहां से होता है और पावर सप्लाई से होता है क्या आपको इंवर्डर से होता है यह अब कंफाम हो जाएगा यह एक सोनी 32 इंज का LCD पाउर सप्लाई है यह इंवर्टर है यह मैं कैसे टेस्ट करेगा यहाँ पर देखिए एक दो तीन चारों एक फोर सिसी पिल यहाँ पर करेक्ट है यह पर लिए एक संद्सक्वाइम यहाँ पर देखिए आप डाई आप देखा पीिछ यह तरी कि देखेश की तेस्ट करता है यह मैं अपने सब्सक्राइब करने की देखियो इसको पावर पावर जो ऑन करते हैं तुझ मैं तुझे तुझे यहां पर जो पावार अन करने के बाद देखिए यहां पर लिए इधर लिए धर लिए यहां पर देखिए 3.3 वोल्ड आता है tenby voltage । अके standby से एक ओन के resistance PS on को दे रहा है देखिए PS on को देने के बाद यहां पर देखिए 24 वोल्ड आउटपूट होता है हमें 24 वॉल्ड आउट्पूट होता है देखे 24 वॉल्ड आउट्पूट होता है यह आमें एक बाच्चे कर लेता है ठीखे तो बहुत अच्छा होगा कोई पावर सप्लाई का प्रॉब्लेम होगा तो आप यहां पर डिटेक्ट हो जाएगा ठीके बाल्प कनेक्ट करके देखेगा पावर सप्लाई सही है ना अच्छा है कि यदिंगे है बाल्प करें कर देखेगे 24 उल्ट का याल का दा पर जार में देखेगे कि 24-25 ठीके 25 ठीक है मैं इसको डिसकरेक्ट करता हूं तो आप यह को कि धिरे सब्सेखेएν पुरा समझ जाएगा देखिए यह पार्ट जो है यह आपर देखिये यहां हम 24 बोल्ट में पर connect करता है 24 बोल्ट का connect करता है देखिये देखिये कर दिया ठीक है ऐसा इसको चार में खूद ही बनाया इसको अब यहां यहां पर कनेक्ट करता हूँ देखिए आपको यह वीडियो पॉसंद हुआ तो मुझे लाइक करिए शेयर किजिए और सब्सक्रेब किजिए कि मैं कोई टेणर नहीं हूँ मैं एक टेणिशियन हूँ कुछ जानता है मेरा जो प्रेक्टिकल एक्सपरियेंस है यह आप लोगों को साथ मैं शेयर करता हूँ ठीक है कोई-कोई अदमी कमंड बक्स लिखा हुआ सर टेनर मैं टेनिंग लूँगा आपको पास नहीं मैं टेनर नहीं हूँ ठीके मैं टेगनिशियन हूँ आपको साथ मेरा नॉलेज जो पैक्टिकल एक्सपरिजिन्स है यह आप लोगों को साथ सेयर करता हूँ देखिए यह चारों जो है देखिए यह पर देखिए चार सीची फिल और मैं करेक्ट कर दिया ठीके अगे कर्में का बाद यहांसे 24 बोल्ट याज हम दे दिया ठीके इसको हम यह से चेक करेगा आप देखिए मेरा पास एक मेरा टेस्टर है मैं एक खोदी बनाया ग्राउंड कर साथ करेक्ट करेगा तो ठीके अपर दो डो चोड़िए एक तो है ठीके आप देखिए यह सब देख रहा है ना कि कैमेरा में इस बाता है ठीके चलिए देखिए यह यह पर आप देखिए हम यह जो टार्च करेगा उज़़नेगा कुके जल नहीं पढ़ेगा न है को है यहां पर तेखिए तो यह पर देखिए यह पर जफके तैम हम यहाँ पर connect करता है, देखिए, वो light जलता है, देखिए, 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 अब देखिए, देखिए, अब देखिए, देखिए, जलता है, यह जलेगा, तो आप confirm हो जाएगा, आपका जो power supply है, जो inverter board है, वो सही है, नहीं जलेगा, तो इसमें कोई गुलती है, यह आपको repair करना पड़ेगा, यह connect करने का बाद, यह सब जलने का बाद, जब आप यह power supply, इंवर्डर आपकी बी के साथ connect करेगा, backlight on नहीं होगा, आप समाझ जाएगा, अलग कोई problem है, आपका inverter power supply correct है, ठीके, यह मेरा practical experience, मैं इसको आप समझ गया, आउर एक बाद देख लेजिए, यह आपर connect किया, यह आपर देखाईए, पुरो आ रहा है camera में, यह आपर हम connect करते हैं, देखिए, जलता है, देखिए, जलता है, ठीके, यह method आप लोगों को apply कर सकता है, काम करने के लिए, अच्छा, यह काम का speed बहु मैं खूद ही बनाया, इसका बारे मैं details आप लोगों को साथ share करेगा, पहले वीडियो में, ठीके, next video में, sorry, next video, इसको छोड़ देखिए, यह आउर एक पार supply है, अलग पार supply, यह स्वनी का ही पार supply है, यह पर देखिए, जो stand by voltage है, उस stand by voltage 13 volt है, यह पार supply मैं कैसे चेक है, यह पर 12 volt output होता है, यह मैं बाल्ब connect किया, लेकिन यह जो PS on pin है, यह पर AC off detect है, AC off detect यह connect करेगा, तो पार supply on होगा, लेकिन वो तरीका अच्छे नहीं है, और रंग तरीका है, ध्यान से सुनिए, AC off detect को, यह पर connect करेगा, वो अच्छा नहीं है, वो कोई भी fault हो सकता है, पार supply में, ठीक है, एक ऐसे test करेगा, यहां से, यह ओन करेगा, यह पर देखिए, पार supply में कोई यह क्या करेगा, देखिए, यह मैं जो tools में खोडी बनाया, इसको हम यहां पर connect करने का बार यह test होता है, यह मैं गाउन का साथ connect कर दिया, देखिए, देखिए, यह on करता है, देखिए, यह पर connect करेगा, देखिए, पार supply on होता है, ठीक है, एक 12 वोट आउटपूट होता है, देखिए, ठीक है, देखिए, अब कोई कुछ नहीं है, यह मैं तीन connect कर दिया, लेकिन सब कुछ यहां पर दिया है, देखिए, देखिए, चलिए दूस्तों, आज यहां पर समप कर रहू, थैंक्स फर थैंक्स फर वाचिंग माई चैनल, आप ए वीडियो जरूर पसंद हुआ तो, प्लीज आप लाइक किजिए, शेयर किजिए, और सब्सक्रेब किजिए, और नेक्ट जो वीडियो मैं बनाऊंगा, एक पैनेल का उपर, अच्छा वीडियो आपको साथ, मैं मेरा पैक्टिकल नोलेज आपको साथ, शेयर करेंगा, चलिए, गुट नाइट,